Hello everyone, welcome to the Study Concept. मेरे इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और ये जेल प्रहरी और आरक्षक की एमसीक्यू सीरीज चल रही है, जिसका ये आठवां पार्ट है, ठीक है ना। पार्ट एट है, इससे पहले सेवन पार्ट में बना चुका हूँ, जिसमें कि मैं पुराने जो पेपर पिछले वर्षों में जो जेल प्रहरी और आरक्षक के PEB द्वारा एग्ज़ाम कंडक्ट हुए हैं उनके पेपर्स इसमें लेके आया हूँ, जिसमें कि आपको मालूम पड़ेगा कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहा और किस तरीके के क्वेश्चंस इस एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, जो कि जेल प्रहरी हो या फिर आरक्षक। आज के इस वीडियो में मैं आरक्षक का दो हज़ार सोलह, 2016 का एक शिफ्ट का पेपर मैं इसमें लेके आया हूं, जिसमें कि टोटल अभी इसमें 19 क्वेश्चन, ठीक है ना, उन्नीस, नाइनटीन क्वेश्चंस हैं और उसके बारे में पूरा का पूरा मैं आपको इसमें रिव्यू दूंगा। जो भी नए विद्यार्थी मेरे Study Concept चैनल के साथ में जुड़े हुए हैं उनसे मैं कहना चाहूँगा कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ में ऑल नोटिफिकेशन के साथ में सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऑल नोटिफिकेशंस के साथ में आपको जितने भी मैं वीडियोस बनाऊंगा वो एग्ज़ाम से रिलेटेड वो सारे वीडियोस के के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे और सारे वीडियोस आप देख पाएंगे। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो ये एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पूरी सीरीज है। आप लगातार बने रहें मेरे इस सीरीज के साथ में। जो भी विद्यार्थी आरक्षक की तैयारी कर रहे हैं PEB द्वारा जो कंडक्ट होने वाला है अभी, और अभी जेल प्रहरी का 20 नवंबर से जो एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है शिफ्ट वाइज, जो कि 20 से लेके 29 नवंबर तक चलेगा, उन सभी विद्यार्थी के लिए भी ये क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लगातार मेरी इस सीरीज के साथ जुड़े रहें और इस वीडियोस को देखते रहें। और आरक्षक का अभी एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आने वाला है, फॉर्म भरने वाले हैं, तो हो सकता है फरवरी और मार्च के बीच में, फेब और मार्च के बीच में ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराए PEB. तो आप सभी विद्यार्थी मेरे इन सभी सीरीज और सभी जितने भी मेरे वीडियोस बने हैं जो कि आरक्षक के कंटेंट से रिलेटेड हैं, वो सभी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होंगे। प्लेलिस्ट से जाकर आप वो भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा समय न लेते हुए। Madhya Pradesh जेल प्रहरी और कांस्टेबल के लिए ये स्पेशल जीके की एमसीक्यू सीरीज, जिसमें कि मैंने प्रीवियस ईयर्स के जो एग्जाम हुए हैं उनके पेपर्स लिए हैं और ये 2016 का एक शिफ्ट का पेपर है पूरा का पूरा, जिसका इसमें पूरा रिव्यू मैं दूंगा, जिसमें कि पूरे की पूरे 19 static gk जो मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के हैं वो इसमें कवर किए हैं।
पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका जो पुस्तक लिखी गई है उस पुस्तक के लेखक कौन है, ये पूछा है इसमें। ये ऑप्शन है आपके सामने, कौटिल्य, चंद्रगुप्त मौर्य, मेगस्थनीज या फिर पोरस। ये इतिहास में इतिहास में ये पुस्तक लिखी गई है जो कि बीसीई, ठीक है ना, बीसी में इस पुस्तक इस पुस्तक को लिखा है, क्योंकि इसमें जितने भी ऑप्शन दिए हैं ये सब मौर्य जो साम्राज्य था उस समय के पूरे के पूरे इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं। तो ये इंडिका बुक किसने लिखी थी, ये क्वेश्चन बनता है। तो इसका जो सही उत्तर है वो अगर आप में से कोई जानता है तो बता सकता है कमेंट के माध्यम से। तो इसका जो सही उत्तर है वो है Megasthenes. Megasthenes is the correct answer. अच्छा, इसके साथ में एक क्वेश्चन और बनता है कि मेगस्थनीज थे कौन और ये कहाँ से आया था, ठीक है ना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन भी कई एग्जाम में पूछा गया है। मेगस्थनीज जो था वो जो अलेक्जेंडर अलेक्जेंडर जो कि पूरा का पूरे विश्व को जीतने के लिए निकला था उस समय, और ये समय उस समय की बात है जब 221 बीसी, ठीक है ना, 221 बीसी यानी कि बिफोर करंट एरा, ठीक है ना, बीसीई की बात है ये। उस समय अलेक्जेंडर जब युद्ध के लिए निकला था तब उसका उसके सेनापति कौन था? सेल्यूकस, सेल्यूकस निकेटर, ठीक है ना, निकेटर। इसके साथ में चंद्रगुप्त मौर्य जो कि मौर्य साम्राज्य का सबसे प्रथम राजा था, मौर्य जो वंश था उनका संस्थापक रहा चंद्रगुप्त मौर्य, उसके साथ में इसका युद्ध हुआ। उस युद्ध में सेल्यूकस निकेटर को हराया था। तो उसका ये राजदूत रहा मेगस्थनीज, ठीक है ना। जब हार हार गया तो हारने के बाद में ये 221 बीसी से लेके 223 बीसी के समय की बात है ये। तो उस समय इसने अपने मेगस्थनीज को चंद्रगुप्त की सभा में राजदूत राजदूत बनाकर भेजा था और यहाँ पर ये कई वर्षों तक चंद्रगुप्त की सभा में राजदूत बनकर रहा। तो एक ये पहला, ये भी कह सकते हैं सबसे सिंपल इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि ये भारत का सबसे पहला यात्री था। सबसे पहला यात्री अगर कोई भारत का रहा तो वो मेगस्थनीज रहा, जिसने कि भारत की यात्रा की और भारत में राजदूत बनकर आया था, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य साम्राज्य की दरबार में राजदूत बनकर रहा। और इसी ने इस बुक को लिखा और इस बुक में पूरी जानकारी मौर्य वंश के बारे में मिलती है। तो ये इसका सही एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दिया।
221 बीसी से लेके 223 बीसी समय की बात है। और इसमें मौर्य वंश का जो एरा चालू होता है ये 221 बीसीई से ही मान के चलो, और ये 185 बीसी तक रहता है, ठीक है ना, इस समय तक है। क्योंकि इसका जो आखिरी राजा था वो कौन था? बृहद्रथ। बृहद्रथ बृहद्रथ था, जिसकी हत्या करके पुष्यमित्र शुंग ने, किसने? पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी, ठीक है ना। कब? 185 बीसी में। तो ये इसका सही उत्तर है। और कौटिल्य कौन थे? कौटिल्य ये चंद्रगुप्त मौर्य के परामर्शदाता और प्रधानमंत्री थे और अर्थशास्त्र के ज्ञाता, जिसको बोलते हैं विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त या फिर चाणक्य, विष्णुगुप्त या फिर चाणक्य के नाम से भी जानते हैं। तो इन्होंने ही कौटिल्य अर्थशास्त्र की भी रचना की थी और इन्हीं की परामर्श में मौर्य वंश का उदय हुआ था। और मौर्य जो सरनेम है वो चंद्र विष्णुगुप्त, जो कि कौटिल्य के नाम से वहां पे पॉपुलर है, पॉपुलर थे, उन्होंने ही इस मौर्य इस, इसको मौर्य नाम दिया था। जो मौर्य सम, वंश का नाम विष्णुगुप्त ने ही दिया था, ऐसा अपन इसको समझ सकते हैं। और मौर्य मतलब इनकी जो माँ का नाम था वो था मौर्या, मौर्या, मौर्या नाम से इनकी माँ का नाम था, जो चंद्रगुप्त मौर्य की माँ थी। तो उसी के नाम पर इस वंश का नाम विष्णुगुप्त जी ने दिया था, जो कि अर्थशास्त्री थे, जिनका नाम चाणक्य के नाम से भी जिनको अपन जानते हैं। तो इस क्वेश्चन का पूरा का पूरा मैंने आप पूरा एक्सप्लेनेशन आपको दिया। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, प्राचीन ओलंपिक कहाँ आयोजित किया जाता था? प्राचीन काल में अगर इतिहास में देखा जाए तो इतिहास में जो ओलंपिक था वो कहाँ आयोजित किया जाता था? तो ये ऑप्शन है आपके सामने, रोम, यूनान, मिस्र या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी आप आंसर अगर पता है तो कमेंट के माध्यम से दें। इसका जो सही आंसर है वो है यूनान। Yunan is the correct answer. इस ऑप्शन में जो दिया है उसमें यूनान is the correct answer. और ओलंपिक का एक अलग ऑप्शन भी है, वो है ग्रीस, ठीक है ना। यूनान को ग्रीस के नाम से भी जानते हैं। तो ग्रीस में प्राचीन काल में ये ओलंपिक की शुरुआत की गई थी। अगर प्राचीन इतिहास में जानकारी ली जाए तो कम से कम 3000 वर्ष पहले, ठीक है ना, 3000 वर्ष पहले ग्रीस में, ग्रीस में इस प्राचीन ओलंपिक की शुरुआत की गई थी। और अभी ये मॉडर्न ओलंपिक है वो कब चालू हुआ था? ये हुआ था 1896 में, 1896 में सबसे पहले ये ओलंपिक चालू हुआ था, जो कि एथेंस, एथेंस से स्टार्ट हुआ था। तो this is the important point about Olympic. Olympic की शुरुआत 3000 वर्ष पूर्व ग्रीस से हुई थी और मॉडर्न जो ओलंपिक है वो नाइनटीन एटीन नाइंटी सिक्स में एथेंस से शुरू हुआ था। ठीक है, next question is third number, Keshav Jayanti समारोह किस शहर में आयोजित किया जाता है? ये ऑप्शन है आपके सामने, भोपाल, धार, ओरछा या फिर भिंड। इसका आप आंसर दीजिए कमेंट्स के माध्यम से। इसका जो सही उत्तर है वो क्या है? वो है Bhind. Bhind is the correct answer. Bhind में केशव जयंती समारोह मनाया जाता है। अच्छा, भिंड ये किस डिवीजन में आता है ये आप बताएंगे मेरे को। इसका जो डिवीजन है, भिंड आता है चंबल डिवीजन में। चंबल जो डिवीजन है उसके अंतर्गत ये आता है। ठीक है, और चंबल डिवीजन में टोटल कितने जिले आते हैं? तीन जिले। कौन कौन से? अगर आप इस तरीके से एलोबरेट करें, श्योपुर, श्योपुर के बाद में मुरैना, मुरैना के बाद में भिंड। ठीक है ना, ये चंबल डिवीजन है। मध्य प्रदेश में कुल कितने डिवीजन हैं? टेन डिवीजन। ठीक है, अगर इसके बारे में पूरी जानकारी चाहिए तो आप प्लेलिस्ट से जो मध्य प्रदेश के डिवीजन्स के बारे में मैंने वीडियो बनाया है, मध्य प्रदेश के संभाग, वो आप देख सकते हैं। उसमें पूरी जानकारी आपको पूरे डिवीजन्स के बारे में मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Next question is fourth question, कौन से मुगल राजा को 1540 में कन्नौज में शेरशाह सूरी ने हराया था? शेरशाह सूरी के द्वारा वो हार गया था। ये ऑप्शन है आपके सामने, अकबर, बाबर, औरंगजेब और हुमायूं। देखिए ये क्वेश्चन पेपर है, ये 2016 का, मैंने पहले ही बता चुका हूँ, 2016 का कांस्टेबल का पेपर है ये। ठीक है ना, कांस्टेबल का पेपर है और कांस्टेबल के पेपर में ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। उसी की एक शिफ्ट का पेपर लिया है मैंने, एक जो शिफ्ट है उसका पूरा का पूरा मैंने पेपर इसमें लिया है, जो कि क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो इससे आपको आइडिया होगा कि क्वेश्चंस किस तरीके के कांस्टेबल और जेल प्रहरी में आते हैं। तो ये पूरी की पूरी एमसीक्यू सीरीज उन्हीं पूरी पेपर्स के रिवीजन पर चल रही है। तो बताएं इसमें कौन सा मुगल राजा था जिसने कि 1540 में कन्नौज में शेरशाह दूरी, शेरशाह सूरी द्वारा हार गया था? ये ऑप्शन है अकबर, बाबर, औरंगजेब और हुमायूं। अगर आपको पता है तो कमेंट के द्वारा आप कमेंट करें और मुझे बताएं। चलिए इसका जो आंसर है वो है Humayun. Humayun is the correct answer. Humayun था जिसको कि शेरशाह सूरी ने कन्नौज के जो युद्ध हुआ था, ठीक है ना, 1540 का, उसमें हराया था। और ये कन्नौज के साथ साथ इसको बिलग्राम का युद्ध भी कहते हैं। किसका? बिलग्राम।
बिलग्राम का युद्ध के नाम से भी जानते हैं। इसलिए इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इसको कन्नौज का युद्ध या फिर बिलग्राम का युद्ध भी कहा जाता है। और ये एग्जैक्ट इसकी डेट है पंद्रह मई, पंद्रह मई पंद्रह सौ चालीस को ये युद्ध हुआ था। और इस युद्ध के दौरान में हुमायूं के साथ में शेरशाह सूरी की बहुत जम के युद्ध हुआ और इसमें हुमायूं बहुत बुरी तरीके से हारा था। और हारने के बाद में ये एक गंगा नदी पर, ठीक है ना, ये वहां पर हार के ये भाग गया था। भाग के वापस कहाँ पहुंच गया था ये? वापस अफगान की तरफ में ये लौट गया था। कौन? हुमायूं, क्योंकि बहुत बुरी तरीके से हार हुई थी और इसमें हुमायूं को इनके भाइयों ने भी धोखा दिया था और भाइयों ने भी इसकी मदद नहीं की थी, तो ये भाग खड़ा हुआ पंद्रह सौ चालीस में। अच्छा, इससे पहले हुमायूं का एक युद्ध और हुआ था शेरशाह सूरी के साथ में, जिसको बोलते हैं चौसा का युद्ध। चौसा का युद्ध बोलते हैं ये। ये भी हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच हुआ था। ये हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस में। इसको भी आपको ऐसे ही याद रखना है। पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा के युद्ध में भी शेरशाह सूरी को बहुत बुरी तरीका से, शेरशाह सूरी ने बहुत बुरी तरीके से हुमायूं को हराया था और ये किसी भी तरीके से जान बचाकर भागा था और ये गंगा में कूद गया था उस समय। और वहां पे एक गंगा के नाविक ने हुमायूं की जान बचाई थी और उसके बाद में इसकी जान बच पाई थी। तो ये पूरा का पूरा फैक्ट थे। अच्छा, इसमें जो मुगल साम्राज्य, इसकी स्थापना किसने की थी? बाबर ने की थी। कब की थी? पंद्रह सौ छब्बीस में। किस वंश को तख्ते से हटाया था? वो था इब्राहिम लोदी। लोदी वंश का जो आखिरी बादशाह रहा, ठीक है ना, वो कौन रहा? लोदी वंश का आखिरी राजा वो था इब्राहिम लोदी। इसको आपको ऐसे ही याद रखना है, इब्राहिम लोदी, इसको हराया था बाबर ने और उसके बाद में इसने मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी। तो जितने भी इसमें जो ऑप्शन दिए हैं ये पूरे मुगल साम्राज्य के हैं, ठीक है ना। बाबर, बाबर के बाद में फिर हुमायूं आया, हुमायूं का बेटा था अकबर, और अकबर का जो बेटे थे उसमें वो था जहांगीर, और जहांगीर का बेटा था शाहजहां, और शाहजहां का बेटा था औरंगजेब। तो ये बीच के दो जो पीढ़ी हैं वो इसमें नहीं दी हुई हैं। उसके बारे में पूरी जानकारी आप चाहते हैं तो मुगल साम्राज्य की पूरी पीढ़ी पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उसको भी आप जाकर मेरी प्लेलिस्ट से दे सकते हैं। Indian History की एक प्लेलिस्ट है, उसमें पूरा आपको मिल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है पांचवा क्वेश्चन, किस शहर को नवाबों का शहर कहा जाता है? ऑप्शन है आपके सामने पुणे, लखनऊ, आगरा, चेन्नई। तो इसमें से भी आप ऑप्शन में से टिक कीजिए कौन सा आंसर सही है। बहुत ही इजी क्वेश्चन इसमें ये पूछा गया है। ये है Lucknow. Lucknow is the correct answer. Lucknow को कहा जाता है नवाबों का शहर। अगले क्वेश्चन की ओर चलें।
अगला क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की सेवा मुक्ति होने की आयु कितनी है? यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट का जो न्यायाधीश है उसकी मैक्सिमम एज कितनी है और कितनी आयु में ये सेवा मुक्त हो जाते हैं। ये ऑप्शन है आपके सामने, बासठ वर्ष, अड़सठ वर्ष, पैंसठ वर्ष या फिर छियासठ वर्ष। ठीक है ना, sixty two years, sixty eight years, sixty five years या फिर सिक्सटी सिक्स ईयर। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है ये आप मुझे बताएं कमेंट करके। इसका जो सही उत्तर है वो है sixty five year is the correct answer. पैंसठ वर्ष की आयु में सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं वो सेवामुक्त हो जाते हैं। ये मैक्सिमम इसकी आयु है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है सेवन क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? यूपी, उसके पहले मुख्यमंत्री कौन रहे? ये ऑप्शन है आपके सामने, गोविंद वल्लभ पंत, कैलाशनाथ काटजू, कन्हैयालाल मुंशी या फिर लाल बहादुर शास्त्री। तो इसमें से सही जो उत्तर है वो क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है Govind Ballabh Pant is the correct answer. ये थे उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री और इनका जो कार्यकाल था वो कब से था? उन्नीस सौ बावन, 1952 से लेके 1954 का जो समय था, इस समय ये पहले मुख्यमंत्री बने। और इसको एग्जैक्ट देखा जाए तो एग्जैक्ट जो डेट है वो है 20 मई, 20 मई, ट्वेंटी मई से लेके ट्वेंटी सेवन्थ दिसंबर 1954 तक ये उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री रहे। ये इसका सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आठवां, कौन सा शब्द 1970 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था? ऑप्शन है आपके सामने, लोकतांत्रिक, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या फिर गणतंत्र। तो इसमें से कौन सा शब्द है जो 1970 में भारतीय संविधान में अमेंडमेंट किया था, उसके बाद में इसको प्रस्तावना में जोड़ा गया था? तो इसका जो सही उत्तर है वो है समाजवादी। This is the correct answer. 1970 में संविधान में संशोधन कर इसको जोड़ा गया था। इसको करेक्ट कीजिए, ये 1976 है, ठीक है ना, थोड़ा सा अमेंडमेंट इसको करना पड़ेगा। 1976 में इस संविधान में ये संशोधन हुआ था, कंफ्यूजन इसमें ज़्यादा है। 1976 है, ये क्वेश्चन मिसप्रिंट हुआ है। और 1976 में 42 बयालीसवां, ठीक है ना, संशोधन हुआ था और उस समय इसको उसकी संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द का शब्द को जोड़ा गया था, ठीक है ना। इसको करेक्ट कीजिएगा, 1976 में संविधान का संशोधन हुआ, संविधान संशोधन की प्रस्तावना है समाज समाजवादी को बयालीसवें संशोधन में इसको जोड़ा गया।
अगला क्वेश्चन है नौवां क्वेश्चन, छत्रपति अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, छत्रपति इंटरनेशनल एयरपोर्ट किस सिटी में यानी कि किस शहर में है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अगर आपने थोड़ी सी भी तैयारी की है तो ऐसे क्वेश्चन को आराम से आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये ऑप्शन है आपके सामने मुंबई, दिल्ली, पुणे या फिर कोलकाता। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या है, आप इजीली बता सकते हैं, Mumbai. Mumbai is the correct answer. बहुत ही इजी क्वेश्चन कांस्टेबल के 2016 के एग्जाम की किसी शिफ्ट में इसको पूछा गया है, ठीक है ना। तो बहुत इजी है ये, बहुत इजी पैटर्न में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। थोड़ी सी भी आप प्रिपरेशन कर लेंगे, आप मेरे ही सारे वीडियो देख लेंगे तो इजीली आप सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। एमसीक्यू सीरीज जितनी भी मैंने इसमें बनाई हुई हैं, मध्य प्रदेश के अलावा पूरी की पूरी जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज है वो आप यहाँ से देख सकते हैं और इससे आप कांस्टेबल की पूरी प्रिपरेशन कर सकते हैं। चलिए आगे अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला है दसवां क्वेश्चन, भारत में केंद्र सरकार को गिराने के लिए यहाँ एक विश्वास अविश्वास प्रस्ताव पारित करना करने की जरूरत होती है। मतलब जो नो नो कॉन्फिडेंस मोशन है वो लाने की जरूरत होती है केंद्र सरकार को गिराने के लिए, तो वो कहाँ पर लाया जाता है? ये ऑप्शन है आपके सामने, लोकसभा, राज्यसभा, दोनों लोकसभा और राज्यसभा में, या फिर ना तो लोकसभा में और ना ही राज्यसभा में। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है मेरे को कमेंट करके बताएं। थोड़ा सा समय आपके लिए मैं दे रहा हूं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इजीली आप अगर आप थोड़ा सा भी राजनीति के बारे में, पॉलिटिक्स के बारे में और केंद्र सरकार के बारे में जानते हैं तो इजीली आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। देखिए इसमें क्या है ना, अविश्वास प्रस्ताव जो लाया जाता है वो लोकतांत्रिक तरीके की जो प्रक्रिया होती है उसमें सबसे पहले लाया जाता है। तो लोकतांत्रिक प्रक्रिया से जो एमपी चुने जाते हैं वो लोकसभा में चुने जाते हैं। तो Lok Sabha is the correct answer. Lok Sabha जो कि लोअर हाउस, ठीक है ना, लोअर हाउस होता है, ठीक है ना, सेंट्रल में, और राज्यसभा जो है ये अपर हाउस होता है, अपर हाउस, ठीक है ना। और अपर हाउस में जितने भी एमपी जाते हैं वो स्टेट से चुने हुए प्रतिनिधि जाते हैं। स्टेट्स के जो एमएलएज हैं वो इनको चुनकर भेजते हैं केंद्र की राज्यसभा में, और लोकसभा में लोकतांत्रिक प्रक्रिया इलेक्शन के द्वारा, ठीक है ना, जो इलेक्शन होते हैं हर पांच वर्ष में, हर पांच वर्ष में जो इलेक्शन होते हैं जिसमें कि जनता के द्वारा प्रतिनिधि चुना जाता है उस पर्टिकुलर जिले का, उस पर्टिकुलर क्षेत्र का, वो चुनकर केंद्र में लोकसभा में जाकर बैठता है, जिसको कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बोलते हैं या फिर संसद बोला जाता है, ठीक है ना। तो इसमें संसद में लोकसभा, लोकसभा जो लोअर हाउस है उसमें अविश्वास प्रस्ताव पारित किया जाता है, तभी जाके केंद्र सरकार गिरने के चांस होते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है ग्यारहवां क्वेश्चन, साल 2014 और 2015 के कालिदास पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया था? ये ऑप्शन है आपके सामने, मोहन महर्षि, राम दरस मिश्र, महेश एल कुंचवार या फिर सुभद्रा कुमारी चौहान। तो इसमें से आप ऑप्शन में आंसर बताएं। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो क्या है? वो है Mahesh L Kunchwar is the correct answer. Mahesh L Kunchwar को ही कालिदास सम्मान से सम्मानित किया गया। कालिदास सम्मान जो कि मध्य प्रदेश का सर्वोच्च सम्मान है, किसके लिए? नाटक और कविता के लिए, ठीक है ना। प्रसिद्ध नाटक, ठीक है ना, कोई से भी नाटक हो या फिर कविता, ठीक है ना, कविता लेखन में जो भी व्यक्ति होता है उसको ये पुरस्कार दिया जाता है। तो 2014 और 15 का ये पुरस्कार महेश एल कुंचावर को दिया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है बारहवां क्वेश्चन, गांधी सागर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? अभ्यारण्य मतलब सेंचुरी, जो सेंचुरी है ये कहाँ पर स्थित है? ये ऑप्शन है आपके सामने, पहला नंबर रीवा, दूसरा जबलपुर, तीसरा मंदसौर और चौथा सोन। तो ये कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है, ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है Mandsaur. Mandsaur is the correct answer. और गांधी सागर अभ्यारण्य गांधी सागर डैम के पास में ही है, ठीक है ना, और ये मंदसौर में ही है। गांधी सागर डैम कहाँ पर है? मंदसौर पर है। और ये किस नदी पर है? ये है चंबल नदी पर, चंबल नदी। और इसका उद्गम कहाँ से हुआ है? इंदौर। इंदौर में कहाँ से? महू। महू में कहाँ? जानबा पाव, जाना पाव की जो पहाड़ी है वहां से इसका उद्गम हुआ है। और चंबल नदी की टोटल लंबाई कितनी है, क्योंकि लिंक बने हुए हैं, वो है 965 किलोमीटर। और ये किसकी सहायक नदी है? यह है यमुना की सहायक नदी, ठीक है ना। सारे क्वेश्चंस के फैक्ट्स आपको क्लियर हो गया। और ये सबसे पहला बांध है मध्य प्रदेश का, ठीक है ना। मध्य प्रदेश में जो सबसे पहला बांध अगर कहीं बनाया गया तो वो चंबल नदी पर बनाया गया था और इसका नाम है गांधी सागर डैम, ठीक है ना। और ये मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। चंबल नदी पर कुल चंबल नदी पर तीन बांध बनाए गए हैं, ठीक है। चलिए आगे अगले क्वेश्चन की ओर चलें। अगला है तेरहवां क्वेश्चन, थर्टीन क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर में निम्नलिखित हवाई अड्डों में से कौन सा शेख उल आलम हवाई अड्डा कहा जाता है? ऑप्शन है आपके सामने श्रीनगर हवाई अड्डा, कारगिल हवाई अड्डा, पुंछ हवाई अड्डा या फिर जम्मू हवाई अड्डा। तो इसमें से कौन सा आंसर सही है टिक करके बताएं मेरे को और ऑप्शन कमेंट में दें। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो है कौन सा उत्तर इसमें सही होगा मुझे कमेंट करके बताएं फटाफट। थोड़ा सा मैं आपको समय भी दे रहा हूं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है Srinagar. Srinagar is the correct answer. Srinagar हवाई अड्डे को बोलते हैं शेख उल आलम हवाई अड्डा। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। अगर आपने थोड़ी सी भी तैयारी कर ली तो easily you can cover all the questions about GK portion. GK में 20 से लेके 30, 20 टू 30 क्वेश्चंस के आसपास आते हैं, जेल प्रहरी हो या कांस्टेबल, और उस, उसमें आपका इंडिया, एमपी और वर्ल्ड जीके में सिंपल क्वेश्चंस में बनते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है फोर्टीन क्वेश्चन, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर से कौन परास्त हुआ था? पानीपत का प्रथम युद्ध, ठीक है ना। ये ऑप्शन है आपके सामने, पृथ्वीराज चौहान, तैमूर, इब्राहिम लोदी या फिर कुतुब खान। तो इसमें से सही उत्तर क्या होगा ये मुझे बताएं। अगर आपने हिस्ट्री के बारे में थोड़ी सी भी पढ़ाई की है तो इजीली आप इसका आंसर दे सकते हैं। देखिए इसमें पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था वो कब कहाँ हुआ था? वो पानीपत में हुआ था, क्योंकि सिंपल सा दिया था इसमें। पानीपत का पहला युद्ध हुआ था, ये हुआ था 1526 में। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 1526 में, और ये किसके बीच हुआ था? इसमें से ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन सही है? इब्राहिम लोधी। लोधी वंश का आखिरी जो बादशाह रहा वो इब्राहिम लोधी रहा, और इब्राहिम लोधी के साथ में बाबर का पहला युद्ध हुआ, जिससे कि इब्राहिम लोधी की हत्या कर दी, और उसके बाद में इसने बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। जो मुगल साम्राज्य है इसकी स्थापना इसके बाद में की गई, ठीक है ना। तो ये सिंपल से फैक्ट्स हैं जो कि इजीली आप किसी भी बुक्स के द्वारा या फिर मेरे इस चैनल इस चैनल में जो जितनी भी मैंने वीडियोस बनाए उनको उसमें से आप एमपी के जीके आप पढ़ लेंगे और हिस्ट्री पढ़ लेंगे तो इजीली आप कवर कर सकते हैं, ठीक है ना। 1526 में हुआ था। और इब्राहिम लोदी यानी कि लोदी वंश की स्थापना किसने की थी? बहलोल लोदी, बहलोल बहलोल लोदी ने इसकी लोदी वंश की स्थापना की थी। और उसके बाद में फिर मुगल साम्राज्य की स्थापना 1526 में आखिरी वंश, आखिरी जो राजा रहा इब्राहिम लोदी, उसकी हत्या करके मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी बाबर ने, ठीक है ना। बाबर कहाँ से आया था? ये आया था अफगान से। अफगान से ये भारत में आया था राज्य करने के लिए। तो भारत में इसने मुगल साम्राज्य की नींव डाली 1526 में।
आइए मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ Unacademy के बारे में। Unacademy के ऐप के थ्रू आप लाइव फ्री क्लासेस भी अटेंड कर सकते हैं और लाइव फ्री टेस्ट भी Unacademy के द्वारा आप आ, दे सकते हैं, ठीक है ना, लाइव टेस्ट। अच्छा, इसको आप शुरू कैसे कर सकते हैं, how to start the learning at Unacademy, उसके लिए आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा Unacademy लर्निंग ऐप, जो कि आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। देन उसके बाद में आपको लॉगिन करना पड़ेगा आपके ईमेल आईडी से या फ़ोन नंबर से। उसके बाद में आपको चूज़ करना पड़ेगा MPPSC Vyapam, जिससे कि आप Vyapam और MPPSC की जितनी भी जो भी एग्जाम्स होते हैं उन सभी की तैयारी आप Unacademy के द्वारा कर सकते हैं। और साथ ही साथ में आप एनरोल कर सकते हैं फ्री लाइव क्लास के लिए to get the notification to attend them, ठीक है ना। तो ये उसका पार्ट है जि, जिस तरीके से आप इसको कैसे स्टार्ट कर सकते हैं Unacademy के साथ में अपनी क्लासेस को। Unacademy में फ्री लाइव क्लासेस भी हैं और डेमो क्लासेस भी Unacademy आपको देता है और साथ ही साथ में फ्री लाइव टेस्ट भी देता है, जिसमें कि आप पूरी तरीके से लाइव टेस्ट लगा सकते हैं। फ्री लाइव टेस्ट क्लास जो Unacademy आपको प्रोवाइड करता है उसमें जो फीचर्स हैं वो इस तरीके से हैं कि आप क्वेश्चंस के जो भी आपको डाउट लगते हैं उनको आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस में यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं और साथ में आप वहाँ पे सबमिट कर दें तो आपके साथ डाउट वहाँ पे at the same time clear होंगे। साथ ही साथ में आप attempt poll in the at live chat, live chat में आप अपने पोल्स को भी सबमिट कर सकते हैं। जो भी आपके क्वेश्चंस हैं उस क्वेश्चंस में आप ए बी सी डी इस तरीके से लगा के अपने पोल सबमिट कर सकते हैं। और साथ ही साथ में आपको एक फीचर ये भी है कि आप वहाँ से पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके जो फीचर्स हैं उसमें every test is followed by the score card and review of performance with the solutions. तो उस तरीके से आप फॉलो करेंगे और उसकी परफॉर्मेंस और सॉल्यूशंस आपको मिलेंगे। साथ ही साथ में every test has paper analysis session by top educators with the live free classes. जो टॉप एजुकेटर्स हैं वो आपको पूरे का पूरा पेपर का एनालिसिस भी देंगे। साथ ही साथ में में इसमें आपके मॉक टेस्ट की भी फैसिलिटी है, जिसमें कि आप MPPSC, MP police constable, MPSI और MP jail प्रहरी के भी आप मॉक टेस्ट ला सकते हैं। इसमें आप डेली टेस्ट भी दे सकते हैं, जिसमें कि आपके 20 क्वेश्चंस होंगे जिनको कि सॉल्व इन 30 मिनट्स, 30 मिनट्स में आपको सॉल्व करना पड़ेगा, जो कि आपके लिए एक अलग तरीके का प्रैक्टिस टेस्ट भी प्रोवाइड कराता है अपना Unacademy. Unacademy में दो फीचर्स हैं, एक तो फ्री क्लासेस पर क्लासेस हैं और दूसरा है प्लस क्लासेस। तो इन दोनों में जो डिफरेंस है वो क्या है आप देख सकते हैं। अगर प्लस प्लस क्लासेस वाला आप इसमें सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसके डिफरेंसेस क्या हैं और फ्री क्लासेस में क्या है। फ्री क्लासेस में सिर्फ लिमिटेड सिलेबस कवर रहेगा, लेकिन प्लस क्लासेस में आपका कंप्लीट सिलेबस कवर रहेगा। ओकेजनल प्रैक्टिस सेट रहेंगे यहाँ फ्री क्लासेस में, यहाँ पे अनलिमिटेड प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड होंगे।
ओकेजनल पीडीएफ और नोट्स मिलेंगे, यहाँ पे अनलिमिटेड पीडीएफ और नोट्स आपको प्रोवाइड होंगे। इसी तरीके से यहाँ पर ही आपको जो फ्री क्लासेस हैं उसमें लिमिटेड डाउट्स के सॉल्यूशंस मिलेंगे, लेकिन अगर आप प्लस क्लास सब्सक्रिप्शन लेंगे तो यहाँ पे जितने भी आपके डाउट्स हैं वो यहाँ पे सॉल्व होंगे, जो कि वहाँ के जो टॉप एडुकेटर्स होंगे वो आपको पूरा का पूरा सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराएंगे। साथ ही साथ अभी साथ में ही इन्होंने चालू किया है Unacademy का वर्चस्व नाम से जो current affairs है, current affairs के लिए आपको अर्धमासिक समसामयिक पत्रिका, ठीक है ना, अक्टूबर भाग एक अक्टूबर 2020 का वो आपको यहाँ पे उपलब्ध होगा, ठीक है ना, ये प्लस सब्सक्रिप्शन में ही उपलब्ध होगा। और साथ ही साथ में आपको Unacademy प्रस्तुत करता है फ्री ये प्रैक्टिस क्वेश्चन सीरीज, ठीक है ना, जिसमें कि आप प्रैक्टिस करेंगे और आपकी तैयारी के लिए इसमें हजारों प्रश्नों का ये पूरा बैंक उपलब्ध होता है, जिसमें कि आप पूरे के पूरे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन ये आपको प्लस सब्सक्रिप्शन में ही, ठीक है ना, प्लस सब्सक्रिप्शन में ही ये मौजूद होगा ये सारे फीचर्स। Unacademy के जो बैचेज हैं वो कब से चालू हो रहे हैं, जैसे कि सेकेंड अक्टूबर से ये चालू हो चुके हैं, second October, seventh October, tenth October, ठीक है ना, ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर, थर्टीथ अक्टूबर। तो ये सारे के सारे आपके कोर्सेज हैं जो कि आपके लगातार स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। नवंबर में मैं कोर्सेज चालू होंगे, थर्ड नवंबर से MPSI का बैच चालू होगा, इसी तरीके से MPPSC के बैच चालू होंगे। तो लगातार ये बैचेस चालू हो रहे हैं, आप इन सभी बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन के अकॉर्डिंग, और साथ में फ्री भी है, तो आपको जो आपको सूट लगता है उस तरीके से आप उसकी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये है पूरा का पूरा admission fees for plus subscriptions के लिए। आपको जो ज्वाइन करना है M P B, M P P S C Vyapam के ये पूरे सब्सक्रिप्शन की लिस्ट है। आपका first month, three month, six month, twelfth month और ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए ये पूरा का पूरा आपके पास में फीस स्ट्रक्चर नीचे मौजूद है। तो इसमें आप अगर आपको अप्लाई करना है, अगर इसमें कोड अप्लाई करेंगे then you will get the ten percent off of the admission fees. तो इसका जो कोड है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप उस कोड को डालेंगे यहाँ पे, तो जो भी आपका कोर्सेज आप चूज करेंगे उसमें आपको टेन परसेंट का एडमिशन में डिस्काउंट मिलेगा।
अगला क्वेश्चन है पंद्रहवा क्वेश्चन, 2015 में बबीता कुमारी को किस खेल में उपलब्धि के लिए अर्जुन पुरस्कार दिया गया था? ये ऑप्शन है आपके सामने, बॉक्सिंग, तीरंदाजी, कुश्ती या फिर बैडमिंटन, बॉल बैडमिंटन, ठीक है ना। तो इसके ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन है जो कि सही है ये आपको बताना है। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो है कुश्ती। कुश्ती is the correct answer. कुश्ती के लिए 2015 में बबीता कुमारी को ये अर्जुन अवार्ड दिया गया था। अच्छा ये बताइए, अर्जुन अवार्ड की शुरुआत कब हुई थी? ये अर्जुन जो अवार्ड है
अर्जुन अवार्ड इसकी जो शुरुआत हुई थी ये हुई थी 1961 में। 1961 में सबसे पहले ये अवार्ड दिया गया और ये अवार्ड स्पोर्ट्स में ही दिया जाता है, ठीक है ना। स्पोर्ट्स में जो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस होती है, ठीक है ना, चाहे वो कोई भी गेम हो, उन सभी गेम्स में गेम पर ये दिया जाता है, ठीक है। और सबसे पहले ये अवार्ड आर्चरी के लिए दिया गया था। आर्चरी, आर्चरी यानी कि तीरंदाजी, आर हिंदी में बोलते हैं तीरंदाजी और इंग्लिश में आर्चरी बोलते हैं। और इसके लिए ये कृष्णन दास, किसको? कृष्णन दास को सबसे पहले 1961 में दिया गया था। और अभी तक कुल 2020 तक 881, इसको मैं कितने 881 इतने अर्जुन पुरस्कार दिए जा चुके हैं, ठीक है। तो ऑल द फैक्ट्स मैंने इसमें थोड़े से बताने की कोशिश की है। यह है सोलहवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन से राज्य सरकार से व्यापार का प्रबंधन आरबीआई नहीं करता है? ये ऑप्शन है आपके सामने, नागालैंड, जम्मू कश्मीर, पंजाब और असम। देखिए आरबीआई यानी कि reserve bank of India, RBI, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आज 2020, 2020 में जितने भी राज्य हैं, ठीक है ना, सभी राज्य के साथ में, ठीक है ना, व्यापार कर रहा है, प्रबंधन है, मतलब मैनेजमेंट के साथ में जुड़ा हुआ है हर राज्य के साथ में। और ये क्वेश्चन जो पेपर है ये 2016 का है। 2016 के समय में जम्मू कश्मीर, ठीक है ना, इसका जो आंसर है अगर इसको देखा जाए तो इसका आंसर है जम्मू कश्मीर, क्योंकि 2016 का पेपर है। 2016 में ये कांस्टेबल के एग्जाम में पूछा गया था, तो उस समय जम्मू कश्मीर एक अलग राज्य था और यहाँ पर 370, 370, ठीक है ना, और 35 ए के कारण इसको अलग रखा गया था और इसको स्पेशल स्टेटस का दर्जा मिला था। तो उसमें आरबीआई का कोई इंटरफेयर नहीं था, इस कारण से ये जम्मू कश्मीर में ये व्यापार नहीं करता था। लेकिन आज 370 और 35 ए खत्म हो गया है और यहाँ से इसको हटा लिया गया है, ठीक है ना। अगस्त में, अगस्त 2019 में तीन सौ, तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को जम्मू कश्मीर से हटाकर इसका जो स्पेशल स्टेटस का जो दर्जा है, ठीक है ना, वो रैंक इसकी खत्म करके इसको सभी स्टेट की तरह समान बना दिया गया है। और इसमें जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो यूनियन टेरिटरी डेवलप कर दी गई हैं। तो अभी टोटल कितनी यूनियन टेरिटरी हैं? 8, ठीक है ना, 8 यूनियन टेरिटरी हो गई हैं। और
टोटल कितने उस समय 29 स्टेट थे, तो अब 28 स्टेट रह गए हैं। तो ये उस समय का क्वेश्चन है, इसलिए इसको आप ध्यान मत दीजिए। अभी जितनी भी राज्य की सरकारें हैं सब में आरबीआई का इंटरफेयर है और सभी राज्य के साथ में ये व्यापार करता है। अगला क्वेश्चन है सेवनटीन क्वेश्चन, एक ही निशानेबाजी विश्व कप में दो पदक जीतने वाले वह कौन से पहले भारतीय हैं? मतलब पहले भारतीय जिन्होंने की एक ही निशानेबाजी की विश्व कप है उसमें दो पदक जीते हैं। गगन नारंग, अभिनव बिंद्रा, राजवर्धन राठौर या फिर गुरप्रीत सिंह। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो आप टिक करें इसमें। तो इसका जो सही उत्तर है वो है गगन नारंग। गगन नारंग ने ही दो उत्तर दो पदक जीते, ठीक है ना। तो ये इसका सही उत्तर है, उत्तर है गगन नारंग। अगला क्वेश्चन है नाइनटीन क्वेश्चन, और इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन है। जैसे कि मैंने बताया था टोटल 19 क्वेश्चन ये दो हज़ार सोलह, 2016 की कांस्टेबल में का जो पीईबी ने एग्जाम कंडक्ट किया था उससे मैंने ये लिया है, और उसकी ये एक शिफ्ट का पूरा का पूरा जीके का पार्ट है। तो ये क्वेश्चन पूछा है इसमें, पवित्र शहर जो कि उत्तरी विंध्य में बसा हुआ है, उत्तरी विंध्य क्षेत्र में ये बसा हुआ है मध्य प्रदेश के, वो कौन सा है? ये ऑप्शन में दिया हुआ है आपके यहाँ, चित्रकूट, सांची, उज्जैन या शिवपुरी। तो इसमें से कौन सा आंसर सही है मेरे को टिक करके बताएं या फिर कमेंट के माध्यम से मुझे आंसर दें। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या है? Chitrakoot. Chitrakoot is the correct answer. Chitrakoot ही है जो कि विंध्य क्षेत्र में है। अगर इसमें देखा जाए तो सांची, ये सांची जो है विंध्य क्षेत्र के मध्य, मध्य में पड़ता है, मध्य भारत में पड़ता है, ये मध्य, बिल्कुल सेंटर में है सांची, जो कि भोपाल के बिल्कुल निकट में है, विदिशा में, ठीक है ना। और विदिशा के क्षेत्र में पड़ता है। और उज्जैन जो है ये मालवा क्षेत्र में पड़ता है, ये मालवा में आता है। और शिवपुरी जो है ये मध्य भारत में पड़ता है, मध्य भारत का जो क्षेत्र है वहां पर पड़ता है, इसको कि बुंदेलखंड भी बोलते हैं। बुंदेलखंड के छोटे से क्षेत्र में आता है, बाकी का हिस्सा तो ये मध्य भारत के क्षेत्र में आ जाता है, ठीक है ना। मध्य भारत का ऊपर का हिस्सा जो राजस्थान है, राजस्थान से लगा हुआ ये क्षेत्र है, उसमें मध्य प्रदेश का थोड़ा सा हिस्सा आता है जिसमें कि शिवपुरी, श्योपुर, मुरैना, भिंड, दतिया ये सब आते हैं। तो ये मध्य भारत के क्षेत्र में आते हैं। तो इसमें सिर्फ चित्रकूट ही है जो कि
चित्रकूट ही है जो कि विंध्य क्षेत्र में बसता है, यहाँ पे कि भगवान राम चित्रकूट में रुके थे, ठीक है ना। This is the correct answer. तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूं। अगला वीडियो मध्य प्रदेश की जेल प्रहरी और एमसीक्यू सीरीज का मैं लेकर हाजिर दोबारा होऊंगा और ये आठवां वीडियो है। इसके बाद में नवा वीडियो आपको कल फिर मिलेगा। तब तक के लिए आप मेरे इस वीडियो को लगातार देखते रहें और जो भी कंफ्यूजन है वो कमेंट्स के माध्यम से मेरे से आप पूछ सकते हैं। और जिन भी विद्यार्थी ने मेरा Study Concept चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ में मेरे इस वीडियो को अगर आपने पसंद किया है तो आप इसको लाइक भी करें और अन्य ग्रुप में आप शेयर भी करें, जिससे कि सभी जितने भी विद्यार्थी हैं जो कि कांस्टेबल और जेल प्रहरी की तैयारी कर रहे हैं उनको कहीं ना कहीं से इससे मदद मिलेगी। तो इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय भारत।